डेली रात को ये सोच कर सोता हूँ, कि सुबह जल्दी उठकर एक चेप्टर खत्म करना है, अलार्म भी लगाता हूँ, बजता भी है, लेकिन पांच मिनट सोने के चक्कर में पांच घंटा कब निकल जाता है, यार कुछ पता ही नहीं चलता, फिर सोचता हूँ रात में पढ़ाई करने के बाद ये कह कर सोचाता हूँ, कि इस बार सुबह चार बजे पक्का उठोंगा, और कई बार तो ऐसा भी होता है, कि पूरी जोस के साथ पढ़ाई तो कर रहे होते हैं, लेकिन उसी समय गल्फेंड या बॉइफरेंड का मेसेज आता है, और फिर सोचते हैं तो सिर्फ कैलेंडर ही बदलेगा, जिंदगी नहीं, और कैलेंडर बदलने से काम नहीं चलेगा दोस्त, आपको अपनी जिंदगी भी बदलनी होगी, अरे कब तक खुद को धोखा दोगे यार, कब तक अपने माबाप को चीट करोगे, जब तुम्हें पता है ये सारी करने में लगे हो, सही यार, सही जा रहे हो, लेकिन कितना सही जा रहे हो, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, बनाओ बहाने, लेकिन बहाने बनाने से पहले एक बार, एक बार अपनी फैमिली की कंडिशन को देख लो, अपने घर की हालात को देख लो, दीन रात मजदू करते हैं तब जाकर आप इस लाइफ को जी पा रहे हों क्या आज जो आपका हालात है आने वाला पांस साल बाद या दस साल बाद क्या इसे बदलना नहीं चाहोगे तो कुछ करो यार अरे अपने लिए ना सही लेकिन कम से कम उस बुढ़े माबाप के लिए जो तुम्हें आग उसी तुम्हारे पिता जी से कहे कि मेरा बेटा ये बेटी का रिजल्ट हो गया तुम्हारा बेटा ये बेटी का हुआ या नहीं तो क्या जवाब देंगे क्या जवाब देंगे उस वक्त तुम्हारे पिता जी गर्ब से कहे अगर उस वक्त चाहते हो कि तुम्हारे पिता ज का सर जुके ना तो मेरे भाई मेरी बहन आज तुम सर जुका कर मेहनत कर लो जितना टाइम वेस्ट होना था हो गया अब कमर कसलो हो जाओ तयार एक लड़ाई खोद से माबाप समाज के ताने सुन सुन कर ठक गए होंगे वादा करो अपने आप से कि मुझे 2030 में एनी हाव सफल होना है हर वो चीज को त्याग दो जो आपके सफलता के बीच बाधा बनकर खड़ी हो अरे जिस मेहनत से आज तु भाग रहा है वही कल तुझे सफलता दिलाएगी जोग दो खुद को इस आग में यही आग तुझे कल हीरा बनाएगी